तो आज हम बना रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल cold coffee. मतलब इसमें, इस वीडियो में आपको ना उसकी सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेगी जो मतलब वो लोग भी मतलब यूज़ में लेते हैं और उसी से उनकी कॉफ़ी ना एकदम क्रीमी, थिक और बढ़िया वाली बनती है। तो इसके लिए आपको ना ग्राइंडिंग जार में दूध डालना है और उसमें शुगर डाल दो आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। और फिर ये जो सिरप देख रहे हो ना, ये इसको कुछ महान वाला सिरप मत समझ लेना, ये बस है ना नॉर्मली अपने शक्कर और कॉफ़ी पाउडर और थोड़ा सा दूध डाल के ना इसको फेंटा हुआ है, बस वही है और कुछ भी नहीं है ये। <laughs> फिर इसको मैंने ना थोड़ा साइड में रखा। फिर मैंने क्या करा ना, चॉकलेट सिरप होती है ना, हर्शी सिरप हो या कोई भी चॉकलेट सिरप हो, चॉकलेट सिरप है ना दो मिनट में बन जाती है। बताओ क्या कैसे बनती है। इसके लिए आपको क्या करना है, कढ़ाई में ना दूध, शक्कर और कोकोआ पाउडर को अच्छे से पहले बाहर ही मिला लो और फिर है ना इसको गैस पे चढ़ा दो और फिर इसको थिक होने तक पका लो और ठंडा करोगे ना चॉकलेट गनाश मतलब सिरप जो भी बोलो वो रेडी हो जाएगा। इसको मैंने ना गिलास पे ऐसे ऐसे डेकोरेट कर दिया और फिर मैंने इसको ना फ्रिज में मतलब रख दिया <laughs> ठंडा होने के लिए। और फिर मैंने ग्राइंडिंग जार मतलब वापस ले लिया और उसमें मैंने डाल दिया, मतलब वही उसका थोड़ा आगे का प्रोसेस कर रहे हैं, कोकोआ पाउडर डाला है और वनीला आइसक्रीम डाली है। वो लोग आइसक्रीम का तो यूज़ करते ही करते हैं। और हाँ, अब यहाँ पे आ रहा है अब सीक्रेट टिप्स वो है कि आपको इसे ब्लेंड बहुत देर बहुत देर तक करना है। मतलब आप ना या तो अलार्म सेट कर लेना, पाँच मिनट के अराउंड आपको उसे ग्राइंड करना ही करना है। आपको लग रहा होगा पाँच मिनट तो कोई भी कर लेगा, पर ऐसा नहीं है। जब आप बनाओगे ना आपको टाइम का महत्व समझ में आ जाएगा कि टाइम मतलब कितना वो है ना। इसमें आप घुमाते रहोगे ना, थोड़ी सी मिक्सी में अगर दिक्कत हो ना तो रुक रुक के घुमाना, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसके ऊपर सर्व करो आप वनीला आइसक्रीम और थोड़ा सा मैंने कोकोआ पाउडर से ऐसे डस्ट कर दिया और उसको एंजॉय करो। लग रही है ना बिल्कुल होटल या रेस्टोरेंट स्टाइल, मतलब एक बार ट्राई करना तो बनता है। इस टिप से आप बनाओ आपकी मतलब, और आइसक्रीम डालना बिल्कुल मत भूलना, उससे ही तो यार मतलब मेन चीज़ वही होती है इनकी जो होटल वगैरह में बनाते हैं ना, आइसक्रीम डाल के इतना घुमा डालते हैं ना, इतना घुमा डालते हैं कि वो इतनी क्रीमी हो जाती है ना। एक बार बनाओ, इस टिप के साथ बनाओ, मज़ा आ जाएगा। एंजॉय करो यार, और क्या, खाओ पियो मज़े करो। चलो बाय।